मेरी तरफ से Musafirofficial92 YouTube channel देखने वाले तमाम दोस्तों को खुश आमदीद। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं सिंगापुर की। सिंगापुर सरकारी तौर पर जमहूरिया सिंगापुर एक खुद मुख्तार मुल्क के साथ साथ एक शहरी रियासत भी है। ये एशिया में जज़ीरा नुमा मलाई के जनूबी सिरे पर आबनाए मलाइका और बहर जनूब चीन के दरमियान एक जज़ीरा रियासत है। सिंगापुर ख़ित्ते इस्तिवार के शुमाल में तकरीबन एक डिग्री अर्ज़ बुलंद एक सौ सैंतीस किलोमीटर या पिचासी मील है। सिंगापुर जज़ीरा असल में माहीगीरों और कज़ाकों की तरफ से आबाद था और इसने श्री विजय की सुमात्रान सल्तनत के लिए एक चौकी के तौर पर काम किया। चौदहवीं सदी के आखिर तक के जावानी नोश्ताजात और चीनी रिकॉर्डों में जज़ीरे का ज़्यादा आम नाम जावानी लफ्ज़ समुंदर से है। चौदहवीं सदी के आखिर में टेमासेक ज़वाल का शिकार हो गया और मलाका ने इसकी जगह ले ली। इसके बावजूद पंद्रह सौ बावन में ये अब भी कौल की एक बंदरगाह थी, जहाँ से सेंट फ्रांस जेवियर ने गोवा को ख़तूत भेजे और जोआओ डी हॉर्स ने अपनी तारीख़ डेकाडास दा एशिया पंद्रह सौ बावन से सोलह सौ पंद्रह में इसकी मसरूफ़ शिपिंग सरगर्मी को बयान किया। मज़हबी वाबस्तगी नस्ली नमूनों की अक्कासी करती है। तमाम चीनियों में से तकरीबन दो तिहाई बुद्ध मत या इसके कुछ इम्तिज़ाज से किसी हद तक लगाव का दावा करते हैं। तकरीबन तमाम मलाई और कुछ हिंदुस्तानी इस्लाम को मानते हैं, जो कि आबादी के तकरीबन एक सातवें हिस्से का रस्मी मज़हब है। ईसाई बरादरी तेज़ी से तरक्की करके मुसलमानों की आबादी के मुकाबले के काबिल हो गई है। तकरीबन तमाम ईसाई चीनी हैं। एक मज़हब पर अमल करने वाली तकरीबन तमाम बाकी आबादी हिंदू है, लेकिन बहुत से सिंगापुरी ऐसे भी हैं जिनका कोई मज़हबी ताल्लुक़ नहीं है।
सिंगापुर बरतानवी सल्तनत के अज़ीम तिजारती इदारों में से एक है। आलमी तिजारती मरकज़ के तौर पर अपनी पोजीशन को बढ़ाने के अलावा इसने ताकतवर मालियाती और सनती शोबे तैयार किए हैं। सिंगापुर की जनूब मशरकी एशिया में सबसे ज़्यादा तरक्की याफ्ता मईशत है और इसका तज़किरा अक्सर एशिया के दूसरे तेज़ी से सनती ममालिक के साथ किया जाता है, ख़ास तौर पर जनूबी कोरिया और ताइवान। सिंगापुर की मईशत हमेशा दीगर जनूब मशरकी एशियाई ममालिक से मुख्तलिफ़ रही है, क्योंकि ये कभी भी बुनियादी तौर पर अशिया की पैदावार और बरामद पर मुनहसर नहीं रही है। सिंगापुर में तालीम को बहुत अहमियत दी जाती है और इसका तालीमी निज़ाम तफसीली तौर पर तरतीब दिया गया है। प्राइमरी तालीम मुफ़्त है और छः से आठ साल तक रहती है। तालीम की ज़ुबान अंग्रेज़ी है और तलबा को दूसरी ज़ुबान के तौर पर दीगर तीन सरकारी ज़ुबानों में से किसी एक को सीखने की ज़रूरत है। सानवी सतह पर तलबा को तालीमी या पेशा वराना और तिजारती ट्रैक्स में रखा जाता है। जो लोग तालीमी ट्रैक पर हैं, उन्हें मज़ीद चार या पाँच साल तदरीसी कोर्सेज़ में तब्दील किया जाता है। आला तालीम के मौक़े का तअय्युन तालीमी कारकर्दगी से किया जाता है और इसमें आम तौर पर दो या तीन साल की प्री यूनिवर्सिटी हदायत शामिल होती हैं, जिसके बाद यूनिवर्सिटी या टेक्निकल कॉलेज में दाखिला होता है। सिंगापुर की नेशनल यूनिवर्सिटी उन्नीस सौ अस्सी में सिंगापुर यूनिवर्सिटी और नानयांग यूनिवर्सिटी के नाम से कायम की गई। सिंगापुर में सेहत के हालात का मुवाज़ना दीगर मुआशी तौर पर तरक्की याफ्ता ममालिक के साथ है। डॉक्टरों और डेंटिस्ट की एक बड़ी तादाद के साथ तिब्बी खिदमात की हद और मेयार ख़ास तौर पर ज़्यादा है। यहाँ सरकारी और प्राइवेट दोनों अस्पताल हैं, जबकि गैर अस्पतालों की देखभाल मुतअद्दिद आउट पेशेंट क्लिनिक और मोबाइल सेंटर से की जाती है। हुकूमत और रज़ाकाराना अंजुमनें, जो बाद में समाजी खिदमात की कौंसिल के ज़रिए मरबूत हैं, बूढ़ों, बीमारों और बेरोज़गारों के लिए फ़लाही खिदमात फ़राहम करती हैं। सिंगापुर डॉलर जमहूरिया सिंगापुर की सरकारी करेंसी है। उसे सौ सेंट में तकसीम किया गया है। इस वक्त दो, पाँच, दस, बीस, पचास, सौ डॉलर के नोट गर्दिश में हैं।
जहाँ तक सिक्के का ताल्लुक है, वो एक, पाँच, दस, बीस, पचास सेंट और एक डॉलर के गर्दिश में है। हनानी चिकन चावल हनानी डिश विंचोंग चिकन पर मबनी है। इसे सिंगापुर की कौमी डिश समझा जाता है। हनानीस करी राइस एक डिश है जिसमें उबले हुए सफ़ेद चावल होते हैं जो सालन और ब्रीज ग्रेवी में डाले जाते हैं। एसोसिएशन फुटबॉल, जो फुटबॉल के नाम से ज़्यादा मशहूर है, सिंगापुर का कौमी खेल समझा जाता है। ये मुल्क सिंगापुर की फुटबॉल एसोसिएशन FAS का घर है, जो एशिया की सबसे कदीम फुटबॉल एसोसिएशन है, जिसकी जड़ें इंग्लैंड में दी फुटबॉल एसोसिएशन से आती हैं। दोस्तों, ये थी हमारी दिलचस्प मालूमात पर मबनी खूबसूरत सी वीडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारे YouTube channel Musafirofficial92 को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर करें ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके। अपनी कीमती आरा का इजहार कमेंट बॉक्स में कीजिए। अब मिलते हैं आपसे नई वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त।